दोस्तों नमस्कार, आपका अपने चैनल GYANKOSH Education पर स्वागत एवं अभिनंदन है। और आज फिर मैं एक बार आप लोगों को विशेष आभार व्यक्त करना चाहता हूं कि 15 अगस्त के बाद और 31 अगस्त तक आप लोग इस चैनल को इतना प्यार दिए कि 5000 से बढ़ कर के 6000 प्लस हो गया है, ठीक है ना। इसके लिए मैं आपका हृदय से स्वागत एवं अभिनंदन कर रहा हूं और बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित कर रहा हूं। दोस्तों आज हम लोग उत्तर प्रदेश GIC प्रवक्ता 2015 का जो पेपर का सेकंड भाग पढ़ेंगे, Part-2 पढ़ेंगे, क्योंकि इसके पहले का हल प्रश्न पत्र आप उसको आशा है कि सब लोग पढ़ चुके होंगे। अगर नहीं पढ़े होंगे तो उस भाग को पहले पढ़ लेंगे तभी आप ये बढ़िया रहेगा, क्योंकि ये इसका सेकंड पार्ट है। तो हम लोग सीधे आते हैं अपने टॉपिक पे, ठीक है ना। इसका जो इकसठ नंबर का क्वेश्चन है, साठ क्वेश्चन हम लोग वहाँ पढ़ चुके हैं। इकसठ नंबर का जो क्वेश्चन है वह है स्थिर शब्द का पर्यायवाची है। स्थिर शब्द का पर्यायवाची क्या है? आपके सामने चारों विकल्प दिख रहा है, आप बताइए जल्दी जल्दी स्थिर शब्द का पर्यायवाची क्या है। तो दोस्तों इसका सही विकल्प है सी। क्या है? सी, अडिग। अडिग जो है स्थिर शब्द का क्या है? पर्यायवाची है, ठीक है ना। चिट्ठिया हो तो हर कोई बाँचे, ये किसके पत्रों का संकलन है? चिट्ठिया हो तो हर कोई बाँचे, बहुत अच्छा ये रचना अक्सर पूछा भी जाता है। तो आपको बताना है, चारों विकल्प आपके सामने है। तो सही विकल्प आपका हो जाएगा क्या? बी, यानी फणीश्वरनाथ रेणु, ठीक है। चलिए अगला हम लोग देखते हैं तिरसठ नंबर का क्वेश्चन, हिमवान का पर्यायवाची है। तो हिमवान का पर्यायवाची क्या है? तो दोस्तों चारों विकल्प आपके सामने है, बताइए हिमवान का पर्यायवाची क्या है, फटाफट बताइए। तो इसका सही विकल्प आपका हो जाएगा सी, हिमाद्री। क्या है? सी, हिमाद्री, ठीक है। आ, अगला चौंसठ नंबर के क्वेश्चन जो देख लीजिए, अगला क्वेश्चन, अनेकार्थी शब्द नाग का निम्नलिखित में से एक अर्थ है, क्या अर्थ है? तो इसका चारों विकल्प आपके सामने है। इसका सही विकल्प हो जाएगा ए, नाग मीन्स हाथी होता है, हाथी का एक पर्यायवाची कह सकते हैं, ठीक है, यानी अनेकार्थी शब्द में आएगा नाग। गुलर का फूल होना मुहावरे का अर्थ है। गुलर का फूल होना मुहावरे का क्या अर्थ है? ए लाल पीला होना और बी सी डी आपके सामने दिख रहा है, अत्यधिक सुंदर होना, विवरण होना, दुर्लभ होना। तो दोस्तों इसका सही विकल्प हो जाएगा, आप बिल्कुल सही टिक लगाए हैं, क्या? डी, दुर्लभ होना, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं छियासठ नंबर का क्वेश्चन।
निम्नलिखित शब्दों में फारसी भाषा का शब्द नहीं है। निम्नलिखित शब्दों में फारसी भाषा का शब्द कौन नहीं है? तो दोस्तों इसका सही विकल्प आपका हो जाएगा डी, तारीख। यह जो है कि फारसी भाषा का शब्द नहीं है। ठीक है, आगे देखिए सड़सठ नंबर का क्वेश्चन, निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य है, कौन सा वाक्य शुद्ध है आपको ये बताना है। चारों विकल्प आपके सामने है, आप इसको देख लीजिए। विकल्प हम इसलिए नहीं पढ़ रहे हैं कि आपका समय बचाना है, ठीक है ना। तो अब फटाफट इसका उत्तर बताइए। इसका सही उत्तर हो जाएगा डी, केरल और हिंदी भाषी प्रांत है। ठीक है ना। आगे देखिए अड़सठ नंबर का क्वेश्चन जो है ये क्या है, <clears throat> Hindi भाषा की मासिक प्रमुख पत्रिका वागर्थ कहाँ से प्रकाशित होती थी? तो ए बी सी आपके सामने, कलकत्ता, दिल्ली, मुंबई और एक है चंडीगढ़। ठीक है ना। तो इसमें से सही क्या है? तो सही है आपका ए, कलकत्ता से ये प्रकाशित होती थी। ठीक है, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन हम लोग का है उनहत्तर नंबर के क्वेश्चन, पत्रिका और संपादन की दृष्टि से एक युग्म अशुद्ध है। कौन सा युग्म अशुद्ध है आपको ये बताना है। ठीक है, तो यह आपका चारों विकल्प में एक जो विकल्प आपका अशुद्ध है, एक युग्म अशुद्ध है, वह है नया प्रतीक अमृतलाल नागर। इस सागर नहीं दोस्तों, ये नागर है, यहाँ मिसप्रिंट है, ये क्या है, नागर है, आप इसको सही कर लेंगे। ठीक है ना, हालांकि पीडीएफ पड़ेगा तो सही करके ही पड़ेगा। ठीक है ना। चलिए पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक इसी वीडियो में नीचे पड़ा हुआ है या फिर डिस्क्रिप्शन में भी है, आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। अगला क्वेश्चन, हिंदी समाचार पत्र बंगदूत प्रकाशित हुआ था, कब प्रकाशित हुआ था, इसका आपको समय बताना है। तो ए है 1826, बी 1829, सी 1834 और डी 1844। तो इसका सही विकल्प आपका हो जाएगा बी अठारह सौ, बी आपका हो जाएगा अठारह सौ उनतालीस, उनतीस, अठारह सौ उनतीस। ठीक है, बी। इकहत्तर नंबर का जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक तथ्य गलत है, वह है, क्या गलत है? चारों विकल्प आप पढ़ लीजिए, आपके पास टाइम हो तो, क्योंकि हमें आपका टाइम बचाना है। और मैं सीधे इसके उत्तर पर आता, इसका उत्तर हो जाएगा सी। क्या हो जाएगा? सी। दिनमान का प्रथम संपादक रघुवीर सहाय थे, ये क्या है? गलत है। यह तथ्य क्या है? गलत है। आगे देखिए, आ, अगला बहत्तर नंबर का क्वेश्चन, हिंदी की कालजयी पत्रिका हंस के संस्थापक का नाम है, क्या नाम है? चार विकल्प आपके सामने है। तो दोस्तों आप इसको जानते भी हैं, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। सही क्या है? बी मुंशी प्रेमचंद। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, तिहत्तर नंबर का क्वेश्चन, साहित्य सम्मेलन पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता था? दिल्ली, बनारस, कलकत्ता या फिर इलाहाबाद? तो कहाँ से होता था? तो दोस्तों सही विकल्प है आपका डी, इलाहाबाद से होता था। कहाँ से होता था? इलाहाबाद से होता था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, चौहत्तर नंबर का क्वेश्चन, हिंदी नवजागरण साप्ताहिक का प्रकाशन कहाँ से आरंभ हुआ? तो चारों विकल्प आपके सामने दिख रहा है, बताइए कहाँ से आरंभ हुआ? तो दोस्तों हिंदी नवजागरण जो आरंभ हुआ वह अहमदाबाद से आरंभ हुआ। कहाँ से आरंभ हुआ? अहमदाबाद से आरंभ हुआ, यानी कि इसका विकल्प ए सही हो जाएगा। और अगला पचहत्तर नंबर का क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, ये क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किसने किसी पत्रिका का संपादन नहीं किया? यानी कौन ऐसे हैं जो किसी पत्रिका का संपादन नहीं किए हैं? ए बी सी डी आपके सामने दिख रहा है, ठीक है ना। तो इसका सही विकल्प क्या हो जाएगा? सही विकल्प क्या हो जाएगा? डी, भीष्म साहनी। ठीक है दोस्तों, वीडियो कैसा लग रहा है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सभी लोग लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लें। नए हैं तो सब्सक्राइब तो सबको करना ही करना है, एक करना मतलब दबाव नहीं, एक निवेदन है। और जितने लोग आप वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ आप सभी लोग जो है क्या करें, इसको लाइक कर दें और शेयर कर दें। ठीक है, हाँ, ये सजन हीरानंद वात्स्यायन, ये अज्ञेय है, यहाँ थोड़ा सा मिसप्रिंट है, आप इसको समझ सकते हैं, ये अज्ञेय ये है, ठीक है ना, अज्ञेय, इसको करेक्शन करके आपको मिलेगा। ठीक है, हाँ आगे देखिए, छिहत्तर नंबर का क्वेश्चन, दैनिक हिंदुस्तान का प्रकाशन मालवीय जी के संपादन में होता था, कहाँ से होता था आपको ये बताना है। तो इलाहाबाद से, वाराणसी से, प्रतापगढ़ से या फिर आपका पटना से? तो विकल्प आपका हो जाएगा सी, कहाँ से? प्रतापगढ़ से। इसका सही विकल्प क्या है? प्रतापगढ़ से होता था। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस पत्रिका का संबंध भारतेंदु हरिश्चंद्र से नहीं है, आपको ये बताना है। तो चारों आपके सामने है, कवि वचन सुधा, हरिश्चंद्र मैगजीन, बालबोधिनी और ब्राह्मण। तो इसमें से सही आपका क्या हो जाएगा? ब्राह्मण से उनका कोई संबंध नहीं था, यानी कि डी। ठीक है, ये ये पत्रिका किसका आप जानते हैं, कमेंट करके आप बता भी सकते हैं। फिर ब्राह्मण पत्रिका का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? देखिए आ भी गया, जिसका नाम लिया गया हाजिर है। ठीक है, तो ये इसका मतलब इसका संबंध किससे है? तो इसका संबंध सीधे आप जानते हैं ए से है, यानी प्रताप नारायण मिश्र से है। ठीक है, आ, फिर अगला क्वेश्चन है उन्यासी नंबर क्वेश्चन, साहित्य भारती पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती थी? इलाहाबाद, लखनऊ, वाराणसी और फिर कानपुर। ठीक है ना, इसमें से कौन सही है? तो दोस्तों सही विकल्प आपका हो जाएगा, इसका हो जाएगा बी। सही विकल्प क्या हो जाएगा? बी। ये कहाँ से प्रकाशित होता था? लखनऊ से प्रकाशित होता था। ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आइए हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हिंदी प्रदीप के संपादक, बहुत चर्चित है और सब लोग जानते भी हैं, इसमें कहीं कोई डाउट किसी को होना नहीं चाहिए। हिंदी प्रदीप के संपादक कौन है? आप इसको अच्छी तरह जानते हैं कौन है? तो ये है दोस्तों बालकृष्ण भट्ट। ठीक है, अगला देखिए, सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन वर्ष क्या है? सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन वर्ष 1905, 1903, 1902 और 1900। ठीक है ना, तो सही विकल्प क्या हो जाएगा? डी, 1900। ठीक, आगे देखिए, लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय करने का पार धैर्य लेकर आया, उसका सारा काव्य समन्वय की विराट चेष्टा है। तुलसीदास के संबंध में यह कथन किसका है? तो चारों विकल्प आपके सामने, रामचंद्र शुक्ल, नंदलाल वाजपेयी, हजारी प्रसाद द्विवेदी और ग्रियर्सन। तो इसमें से सही विकल्प क्या है? तो आपका सही विकल्प है सी, हजारी प्रसाद द्विवेदी। ठीक है ना, हजारी प्रसाद द्विवेदी का ये कथन है। आगे देखिए, द्वैतवाद किस आचार्य द्वारा परिवर्तित प्रवर्तित संप्रदाय है? तो यह जो है कि आपका चारों में देख लीजिए, चारों में आपका सही विकल्प हो जाएगा डी, मध्वाचार्य। आगे देखिए, दस रूपक के लेखक हैं। दस रूपक के लेखक कौन है? धनिक, धनंजय, मम्मट और विश्वनाथ। तो इसमें दोस्तों सही विकल्प आपका हो जाएगा बी, धनंजय। क्या हो जाएगा? धनंजय। ठीक है, अगला देखिए पचासी नंबर का क्वेश्चन, मुद्रा राक्षस आ, किसकी नाट्य कृति है? आपको ये बताना है। तो ए बी सी डी चारों आपके सामने है। तो मुद्रा राक्षस किसकी नाट्य कृति है? तो दोस्तों सही विकल्प आपका हो जाएगा डी विशाख दत्त की है। ठीक है, अगला देखिए, नौ सहस्रांकचरित चंपू कृत्य के रचनाकार हैं। छियासी नंबर का क्वेश्चन, चारों विकल्प आपके सामने है, श्रीहर्ष, दंडी, भास और बाणभट्ट। तो ये सही क्या है आपको बताना है। तो सही विकल्प दोस्तों आपका हो जाएगा ए श्रीहर्ष। ठीक है, आगे चलिए, चंद्रालोक के रचनाकार कौन है? चारों देख लीजिए, विश्वनाथ, राजशेखर, दंडी और जयदेव। इसमें तो आपका गलत होना ही नहीं चाहिए क्योंकि बार बार पढ़ा जाने वाला चीज़ है। तो क्या सही होगा? आप सही टिक कर चुके होंगे, क्या है? डी जयदेव। ठीक है, आगे देखिए, प्रतिमा नाटक के रचयिता कौन है, आपको ये बताना है। तो प्रतिमा नाटक रचयिता कौन है? शूद्रक, भास, कालिदास, विश्वनाथ में कौन है? तो दोस्तों सही विकल्प आपका हो जाएगा बी भास। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, भास की रचना है, इसमें से ए बी सी डी में से भास की रचना कौन है आपको ये बताना है। तो दोस्तों भास की रचना है प्रतिमा नाटक यानी कि डी। अगला देखिए नब्बे नंबर के क्वेश्चन, कौन सा नाटक भास का नहीं है? अब आपको ये बताना है भास का नाटक कौन नहीं है, आपको ये बताना है। तो दोस्तों सही विकल्प आपका हो जाएगा डी मुद्रा राक्षस। आगे देखिए, रघुवंशम के रचयिता कौन है? इसमें कहीं कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए। क्या चारों विकल्प भी देना पड़ेगा? एकदम नहीं, बिल्कुल नहीं। इसी में इसका उत्तर दो ही में मिल जाएगा। कौन है? कालिदास। क्लियर? चलिए आगे बढ़िए। संस्कृत के निम्नलिखित ग्रंथों में कौन सा ग्रंथ नाटक नहीं है, आपको ये बताना है। ठीक है ना, कौन सा ग्रंथ नाटक नहीं है? ए बी सी डी चारों आपके सामने दिख रहा है। अब आपको बताना है कौन नाटक नहीं है। तो दोस्तों सही विकल्प आपका हो जाएगा बी रघुवंशम नाटक नहीं है, बाकी सब नाटक है। आगे देखिए, संस्कृत का महाकाव्य कुमार संभव किसकी रचना है? कुमार संभव किसकी रचना है, क्या ये भी बताना पड़ेगा? बिल्कुल आपको पता होगा, इसमें कहीं कोई डाउट तो है ही नहीं। ठीक है ना, तो चलिए इसको हम बता भी दे रहे हैं क्या है, कालिदास। चलिए आगे बढ़िए, मृच्छकटिकम के रचयिता, ये भी आप अच्छी तरह जानते हैं, इसमें कहीं कोई डाउट इसमें भी नहीं होना चाहिए। मृच्छकटिकम के रचयिता कौन है? तो दोस्तों ये हैं शूद्रक। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। कौन सी रचना कालिदास की नहीं है, आपको ये बताना है। अब देखिए चारों विकल्प आपके सामने है। अब मुझे लग रहा है कि इसमें भी कहीं कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। सही विकल्प आपका क्या हो जाएगा? ये सी बुद्ध चरित इनका नहीं है। किनका है आप ये कमेंट करके बताएंगे, ठीक है ना। चलिए, आगे, निम्नलिखित में से एक रचना कालिदास की नहीं है। अब देखिए ऋतुसंहार है, मेघदूत है, अभिज्ञान शाकुंतलम, नैषधीय चरित्र, क्या इसमें इसमें भी बताना पड़ेगा क्या? उत्तर भी साफ साफ शो कर रहा है, इसमें कहीं कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए, नैषधीय चरित है, ठीक है ना। आगे देखिए, कौन सी कृति भवभूति की नहीं है? कौन सी कृति भवभूति की नहीं, अब आपको ये बताना है, बाकी सब भवभूति की है। तो दोस्तों सही विकल्प क्या हो जाएगा? डी, कर्पूर मंजरी। बाकी तीनों भवभूति का है, महावीर चरित, मालती माधव और उत्तर रामचरित, ठीक है। आ, फिर काव्य शोभा करान धर्मा लंकरात प्रचक्षते, अलंकार की यह परिभाषा किसकी है? काफी चर्चित है और आप जानते भी हैं, कहीं कोई डाउट इसमें है ही नहीं। किसका है? आचार्य दंडी का है। चलिए ये भी देखिए काफी चर्चित है। तद्दोषो शब्दार्थ सगुणा वन अलंकृति पुनः क्वापि, ये किसका है? तो दोस्तों चारों विकल्प दिखाने की जरूरत नहीं, इसका विकल्प आपका, इसका उत्तर आपका इसी में तीन में ही मिल जाएगा। समझ में आ रहा है? बिल्कुल आपको समझ में आ रहा है और आप इसको इस उत्तर कर भी चुके होंगे। तो ये क्या हो जाएगा? सी, मम्मट का है ये, ठीक है। आगे देखिए 100 नंबर का जो क्वेश्चन है, रसौ वै सह को अपनी परिचर्चा में किस आचार्य ने सम्मिलित किया है? तो इसका सही विकल्प क्या हो जाएगा दोस्तों? 100 का बी, आचार्य विश्वनाथ ने। किसने? आचार्य विश्वनाथ ने। दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है आप जरूर बताएंगे, लाइक शेयर और सब्सक्राइब प्लीज कर लीजिए, ठीक है ना। वक्रोक्ति के विरोधी आचार्य कौन है आपको ये बताना है। तो वक्रोक्ति के विरोधी आचार्य चारों का नाम आप देख लीजिए, भामह, रुद्रट, मम्मट और विश्वनाथ। कौन है वक्रोक्ति के? कहीं कोई कंफ्यूजन तो होना नहीं चाहिए, क्योंकि इसके पहले कई बार आप इसको पढ़ चुके हैं, हम भी पढ़ा चुके हैं। सही विकल्प आपका हो जाएगा क्या? डी, विश्वनाथ, ठीक है ना। विश्वनाथ जो है वक्रोक्ति के विरोधी आचार्य हैं। 103, तीन नहीं दो, राजशेखर के नाटक का नाम है, क्या नाम है राजशेखर के नाटक का? चारों आपके सामने है। सही विकल्प क्या है? ए, बाल रामायण। अगला देखिए 103, 103 क्या है? आचार्य कुंतक ने वक्रोक्ति के कितने भेद माने? मेद नहीं भेद है, यहाँ मिसप्रिंट है, थोड़ा देख लीजिएगा। यहाँ क्या है? मेद नहीं है, ये भेद है। हाँ।
यहाँ भेद भे, <clears throat> भेद है। चलिए तो आ, चारों में कौन सा ही है? इसका उत्तर आपका हो जाएगा बी, छह। ठीक है ना, वक्रोक्त के छह भेद माने हैं। अगला देखिए, रीति संप्रदाय से संबंधित काव्यशास्त्रीय ग्रंथ है काव्यालंकार सूत्र, काव्यादर्श, काव्यादर्पण और काव्यालंकार सूत्र वृत्ति। तो इसका सही विकल्प है ए, काव्यालंकार सूत्र। आगे आओ, आइए आगे आइए। 105 नंबर का जो क्वेश्चन है, इत्यलम में कौन सी संधि है? इत्यलम में कौन सी संधि है? यण, गुण, वृद्धि और दीर्घ में। तो सही आपका हो जाएगा ए, यण संधि। क्या है? यण संधि है। ठीक है ना। आगे देखिए अगला क्वेश्चन 106 नंबर का, चक्रपाणि में समास है। चक्रपाणि में कौन सा समास है दोस्तों बताइए जल्दी जल्दी फटाफट। चक्रपाणि में आपका समास है ए, बहुव्रीहि। ठीक है, आगे देखिए, सह के योग में कौन सी विभक्ति प्रयुक्त होती है? सह के योग में तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी कौन होती है? तो सह के योग में आप जानते हैं क्या होती है, ए तृतीया। आगे देखिए, सर्वस्य सर्वयोः सर्वेषां किस विभक्ति के एक वचन, द्विवचन, बहुवचन के रूप हैं? तो सही विकल्प आपका क्या हो जाएगा? बी, षष्ठी के। ठीक है ना। आगे देखिए 109, आत्मनम शब्द के चतुर्थी बहुवचन का रूप है। आत्मन, आत्मन शब्द का चतुर्थी बहुवचन का रूप क्या है? आत्मनः, आत्मभ्यः, आत्मने और आत्मनि। तो ये पूछ रहा है बहुवचन, तो बहुवचन में आपका क्या हो जाएगा? बी, आत्मभ्यः। अगला देखिए 110, अस्मद मैं शब्द का तृतीया बहुवचन रूप है। तो ये हो जाएगा आपका <clears throat> ये हो जाएगा आपका डी, अस्माभि। ठीक है, 111 आइए, हरि शब्द का सप्तमी बहुवचन का रूप है। सप्तमी बहुवचन पूछ रहा है, तो सही विकल्प आपका क्या हो जाएगा? सी, हरीशु। आ, क्या हो जाएगा? सी, हरीशु। अगला 112 नंबर का क्वेश्चन, हरिणा हरिभ्याम हरिभी आ, किस विभक्ति के एक वचन, द्विवचन, बहुवचन के रूप हैं? तो 112 का आपका हो जाएगा दोस्तों सी, तृतीया। ठीक है, अगला देखिए 114, चौदह एक सौ तेरह। इदम शब्द स्त्रीलिंग के तृतीया विभक्ति एक वचन का रूप होगा, ये चारों बताइए। तेरह का सही विकल्प आपका हो जाएगा सी, अनया। आगे बढ़िए, हस धातु के लंग लकार मध्यम पुरुष द्विवचन का रूप होगा, क्या होगा हस धातु का? चारों आपके सामने है और इसमें सही है आपका हो जाएगा बी, अहसम, अहसतम। पठ धातु यानी परस्मैपदी लिट लकार के उत्तम पुरुष एक वचन का रूप है, कौन सा रूप है? पठिष्यत, पठिष्याम, पठिष्यत और पठिष्याम। तो सही विकल्प आपका हो जाएगा डी, पठिष्यामि। आगे देखिए, छात्र ने दो पुस्तकें खरीदी, इसका सही संस्कृत अनुवाद है, क्या है? इसका सही उत्तर है सी, छात्र दो पुस्तकों क्रीतः, छात्र दो पुस्तकों क्रीतः, ये हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। इसमें शुद्ध वाक्य क्या है? ग्रामे परितः वृक्षा सन्ति, ग्रामस्य परितः वृक्षा सन्ति, या फिर ग्रामम परितः वृक्षा सन्ति, या फिर ग्राम परितः वृक्षा सन्ति। तो इन चारों में सही विकल्प आपका हो जाएगा सी, ग्रामम परितः वृक्षा सन्ति। रीत्यानुसार में संधि के बाद शब्द बनेगा, क्या बनेगा रीत्यानुसार का? आपका हो जाएगा डी, रीत्यधन अनुसार। ठीक है, फिर उसके बाद भाषा बहुत परिष्कृत और परिमार्जित न होने पर भी कबीर की उक्तियों में कहीं-कहीं विलक्षण प्रभाव और चमत्कार है। प्रतिभा उनमें प्रखर थी, पर इसमें प्रखर थी, इसमें संदेह नहीं। पंक्तियों के लेखक हैं, ये कौन है? डॉक्टर नगेंद्र, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर राममूर्ति त्रिपाठी और आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो इसका सही विकल्प दोस्तों आपका हो जाएगा डी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। ठीक है, तो इस तरह से आपका 2015 के एग्जाम का यानी GIC प्रवक्ता एग्जाम का ये मूल क्वेश्चन पत्र हल सहित कंप्लीट हुआ। दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर बताएंगे, और अंत में एक निवेदन है, लाइक शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कर लें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।